नमस्कार दोस्तों, वर्तमान में अगर आप CT exam, second grade, PTI, librarian, rate, first grade भर्ती, वीडियो, पटवार, पशु परिचर, इन भर्तियों की तैयारी कर रहे हो तो मेरी मानकर इस क्लास को शुरू से अंत तक जरूर देखें दोस्तों। POLITY 10% पक्का छपेंगे, हूबहू पेपर में छपेंगे। और जो साथी जो साथी जिन्होंने सीटी ग्रेजुएशन लेवल का एग्जाम दिया है उन्हें अच्छी तरह पता भी है कि यहां से कैसे पर्सन है वो पूछे जाते हैं और कौन सही तरीके से करवाते हैं। प्रूफ की जिस साथी को आवश्यकता हो वो नीचे चल रहे जो नंबर है उससे टीम से बात करिए। हर एक जो ग्रेजुएशन लेवल में क्वेश्चन पूछे गए वो आपको वहां पर प्रूफ के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से हमने जो क्वेश्चन करवाए थे उनका प्रूफ आपको उपलब्ध करवा देंगे दोस्तों। बेसिक जिन भर्तियों का मैंने नाम लिया कंप्लीट के course Kuchaman online classes app पर अवेलेबल है। समय है और समय का सदुपयोग करके अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ जाइए। पचासी प्रतिशत क्वेश्चन आपके एग्जाम में हूबहू छापा देंगे हम हमारी क्लास से। तो एक बार जल्दी से वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये सुपर फास्ट क्लास है जिसमें पहला क्वेश्चन है रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया। देखिए POLITY, बात हम कर रहे हैं POLITY की, पहले सुन लेना यहां से। अब आप यह सोचोगे कि सर एक ही वीडियो और सौ ही क्वेश्चन और उनमें से दस परसेंट, तो POLITY है ना, इसके पांच वीडियो आएंगे आपके और पांच वीडियो में कुल पांच सौ क्वेश्चन लेकर आऊंगा। और ये पांच सौ क्वेश्चन है ना, मान के चलो कि आपको सिलेक्शन दिलाकर जाएंगे, POLITY के अंदर आपका क्वेश्चन गलत नहीं होने देंगे। सही रहेगा। रेगुलेटिंग एक्ट आया था सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में, सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट है, महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी साम्राज्ञी नियुक्त किया गया था। कब किया गया था? अठारह सौ अट्ठावन के अंदर। कब? अठारह सौ अट्ठावन के अंदर। नेक्स्ट है, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष पारित किया गया था? मार्ले मिंटो सुधार बिल उन्नीस सौ नौ के अंदर। कब पारित किया गया था? उन्नीस सौ नौ के अंदर पारित किया गया था दोस्तों। काफी इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से यह रहने वाला है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूं। भारतीयों को वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना निम्न में से किस नाम से जानी गई? किस नाम से जानी गई थी? माउंटबेटन योजना के नाम से, माउंटबेटन योजना के नाम से जानी गई थी। नेक्स्ट है, भारत की आजादी के समय इंग्लैंड में किस पार्टी की सरकार थी? इंग्लैंड में किसकी थी? लेबर पार्टी की सरकार थी। किसकी थी? लेबर पार्टी की सरकार थी।
एक बार सौ क्वेश्चन है, लगभग 25 से 27 मिनट का समय लेता हूं हर क्लास में सौ क्वेश्चनों में। अगर जिन साथियों को एक क्लास में समझ में नहीं आता तो दो बार तीन बार वीडियो को देख ले, लेकिन समय बहुत कम, यानी एक रिवीजन टाइम है। वर्तमान में अगर आप सबसे पहले चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी भर्ती की तैयारी में लग चुके हो तो कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है। सेकंड ग्रेड रीट जो कोर्स हमारे पास अवेलेबल है नाम मात्र शुल्क के अंदर, पीटीआई, वीडियो, पटवार, librarian, third grade, third grade दोस्तों, पशु परिचर। और जिन साथियों का सपना है कि सीटी सीटी टेंथ प्लस टू बिल्कुल line to line fact to fact पढ़ना चाहते हैं और 10-15 दिनों में पूरी क्लासेस जिनकी क्षमता है ढाई सौ घंटों की, वो सीटी टेंथ प्लस टू का भी कोर्स ज्वाइन कर ले। जीरो से हीरो, यानी कि वो कोर्स देख लो आप, आपके 50-60 परसेंट तो उस कोर्स से बनी जाएंगे। और पशु परिचर क्रैश कोर्स, मेरा सपना दिसंबर में होने वाली एग्जाम में जो जुड़ रहा है वो हर एक बच्चा सिलेक्शन ले। समझ गए? जो चीज है, जो मैटर है, वो क्रेश कोर्स ज्वाइन करोगे या आपके कोई भाई बहन साथी ने ज्वाइन किया है तो उससे पूछ लेता कि सिर्फ फैक्ट टू फैक्ट, ये नहीं है कि जैसे साइंस है, साइंस की एक ही एक ही टॉपिक की पांच पांच सिक्स कोई नहीं, एक टॉपिक में वो फैक्ट जहां से क्वेश्चन बनते हैं और एक ही शिक्षक आपको बहुत ही शॉर्ट और स्वीट तरीके से पढ़ा रहा है। तो समय है, समय का फायदा उठाइए और अभी जुड़ जाइए दोस्तों। आगे चलिए, ये सभी कोर्सेज अवेलेबल है Kuchaman Online Classes ऐप पर। नेक्स्ट, 1922 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके द्वारा यह उद्गार व्यक्त किया गया था कि भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा? यह किसने कहा था? यह कहा था महात्मा गांधी ने। किसने कहा था? महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट है, कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य होने चाहिए? कितने होने चाहिए? तीन सौ उननब्बे सदस्य। नेक्स्ट है, संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुए थे? ये चुनाव संपन्न हुए थे 1946 में। कब? 1946 के अंदर। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब हुई? भारतीय संविधान सभा की स्थापना हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। 9 दिसंबर 1946 को। भारतीय संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहां हुआ था? प्रथम अधिवेशन हुआ था दिल्ली में। कहां पर? दिल्ली के अंदर। नेक्स्ट है, संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? किसने की थी? सच्चिदानंद सिन्हा ने। सच्चिदानंद सिन्हा ने। नेक्स्ट है, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? प्रथम बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। 9 दिसंबर 1946 को। नेक्स्ट है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे?
स्थायी अध्यक्ष बने थे सच्चिदानंद सिन्हा। कौन बने थे? सच्चिदानंद सिन्हा। नेक्स्ट है, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन बने थे? स्थायी अध्यक्ष बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दोस्तों। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar. Next है, संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? प्रस्तावना का प्रस्ताव रखा था जवाहरलाल नेहरू ने। किसने? जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट है, संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? झंडा समिति के अध्यक्ष बनाए गए थे जेबी कृपलानी। कौन? जेबी कृपलानी दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत की संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय झंडे के डिजाइन को कब स्वीकार किया गया? राष्ट्रीय झंडा, राष्ट्रीय झंडे के डिजाइन, डिजाइन को स्वीकार किया गया था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। नेक्स्ट है, संपूर्ण भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था? संविधान सभा को कितना समय लगा था? दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। नेक्स्ट है, भारत है एक, भारत क्या है? धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र। धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र क्या है? भारत दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? प्रस्तावना को। किसको? प्रस्तावना को। नेक्स्ट है, किसने संवैधानिक उपचार के अधिकार को भारतीय संविधान का मर्म और आत्मा माना? किसने माना था? बी आर अंबेडकर ने, भीमराव अंबेडकर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया। कब अंगीकृत किया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का संविधान पूर्ण रूप से तैयार कब हुआ था? पूर्ण रूप से तैयार हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थिति को भारतीय संविधान लागू किया गया? भारतीय संविधान लागू किया गया था 26 जनवरी 1950 को। 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट, किस वर्ष भारत एक प्रभुत्व संपन्न प्रजातांत्रिक गणराज्य बना था? कब बना था? 1950 के अंदर बना था। नेक्स्ट है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रथम संशोधन कब किया गया? प्रथम संशोधन किया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में। कब? उन्नीस सौ छिहत्तर के अंदर। नेक्स्ट है, विश्व का सबसे बड़ा लिखित व सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? तो ये कहां का है? भारत का है दोस्तों। एक बात और नोट कर लेना, नोट लिख लेना, अपने दिमाग में छाप लेना कि जो ये 500 क्वेश्चन करवा रहा हूं ना, ये चाहे इंडिया, चाहे राजस्थान, चाहे मध्य प्रदेश, चाहे उत्तर प्रदेश, कहीं ना कहीं की कोई ना कोई भर्ती में आया हुआ क्वेश्चन है। तभी कोई क्वेश्चन है वो दो प्रकार से भी आ रहा है ना, वो उसी वजह से आ रहा है। 500 क्वेश्चन आए हुए क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर उनतीस, भारतीय संविधान है, भारतीय संविधान अंशतः कठोर, अंशतः लचीला, कठोर और लचीला यानी मध्यम प्रकार का। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में भारत को माना गया है। भाई जी भारत को क्या माना गया है? राज्यों का एक यूनियन, राज्यों का एक यूनियन माना गया है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का स्वरूप किस प्रकार का है? किस प्रकार का है? संरचना में संघात्मक, भावना में एकात्मक। संरचना में तो है संघात्मक और भावना में है एकात्मक, यानी कि सी ऑप्शन आपनो सही रहसी। नेक्स्ट है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? राजनीतिक व्यवस्था में सर्वोच्च कौन है? संविधान। कौन है? संविधान। संसद, धर्म और सर्वोच्च सब संविधान के अंतर्गत है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? अभिभावक है सर्वोच्च न्यायालय। कौन है? सर्वोच्च न्यायालय दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र सीमा क्या है? यह सबको पता है 18 वर्ष, क्योंकि आपने मत का प्रयोग किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितनी सूचियां हैं? सूचियां कितनी है? तीन दोस्तों। कौन सी है भाई जी? अब इसका भी बताऊं क्या? बताइए। संघ राज्य और समवर्ती। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकाकी स्रोत, जहां से सर्वाधिक संविधान को उठाया गया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 है। डी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, भारत की संघीय व्यवस्था किस देश की संघीय व्यवस्था से अधिक समानता रखती है? किस देश की संघीय व्यवस्था से अधिक समानता रखती है? तो वो आपका सही रहेगा कनाडा से। किससे? कनाडा से दोस्तों। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का विचार लिया गया है। मौलिक कर्तव्य का विचार रूस के संविधान से, मौलिक कर्तव्य रूस से। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निर्देशक तत्वों की प्रेरणा हमें किस संविधान से प्राप्त हुई है? किससे हुई है? नीति निर्देशक सिद्धांत लिए हैं आयरलैंड से। कहां से? आयरलैंड से। नेक्स्ट है, कानून के समान संरक्षण वाक्य कहां से लिया गया है? कानून के सम, समान संरक्षण यह लिया गया अमेरिका से। कहां से? अमेरिका से। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? न्यायिक समीक्षा यूएसए से। कहां से? यूएसए से ली गई है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में आपात संबंधी उपबंध भारत शासन अधिनियम 1935 और किसके संविधान से लिया गया है?
एक तो भारत शासन अधिनियम 1935 और एक जर्मनी के वीमर संविधान से, जर्मनी का संविधान वीमर संविधान, और वहां से ली गई है। नेक्स्ट है, सुमेलित कीजिएगा। अच्छा क्वेश्चन है, आराम से सुमेलित करिए। मूल अधिकार संयुक्त राज्य अमेरिका, शासन की संसदीय प्रणाली यूके, आपात उपबंध जर्मनी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व है आयरलैंड। दो एक चार तीन, ऑप्शन सी आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, भारतीय संविधान में कुल कितने भाग है? भारतीय संविधान में कुल भाग कितने हैं? बाईस भाग है। कितने? बाईस। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान है? पंचायती राज का प्रावधान है भाग नौ में। किसमें है? भाग नौ, बी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है चतुर्थ भाग में, भाग चार के अंदर। नेक्स्ट, संविधान के किस भाग में मूल अधिकारों का उल्लेख है? मूल अधिकारों का उल्लेख है भाग तीन में। किसमें है? भाग तीन के अंदर। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्यों का उल्लेख है? मूल कर्तव्यों का उल्लेख है भाग चार क में, भाग चार क के अंदर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उनपचास है, संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख है? नागरिकता का उल्लेख किसमें है? भाग दो में, भाग दो के अंदर। क्वेश्चन नंबर पचास है, वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? अनुसूचियां वर्तमान में कितनी है? बारह अनुसूचियां। वर्तमान में भारत के संविधान के अगर बात करें तो कुल अनुसूचियों की अगर बात करें तो कितनी है? बारह अनुसूचियां है दोस्तों। नेक्स्ट है, मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? मूल संविधान के अंदर आठ अनुसूचियां थी दोस्तों। नेक्स्ट है, किस अनुसूची में भारतीय गणराज्य के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का उल्लेख है? किसमें? प्रथम अनुसूची में, प्रथम अनुसूची में। नेक्स्ट है, संविधान के प्रथम संशोधन द्वारा किस अनुसूची को संविधान में सम्मिलित किया गया था? किससे सम्मिलित किया गया था? नौवीं अनुसूची। क्वेश्चन नंबर है आपका चौपन, तेरहवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई थी? कौन सी जोड़ी गई थी? ग्यारहवीं अनुसूची। और ग्यारहवीं अनुसूची नगरीय स्वशासन से है या पंचायती राज से जुड़ी हुई है? देखिए, अगर आप वीडियो देख रहे हैं और अपना कमेंट नहीं कर रहे हैं कि आपको क्लास कैसी लग रही है, तो यह गलत बात है। अगर आप कमेंट करके हमें बताओगे कि सर रियल में ये क्लास अच्छी है, क्लास अच्छी नहीं है, इस प्रकार से पढ़ाइए या और स्पीड से चलिए या थोड़ा धीरे चलिए, तो ये जानकारी आपको देनी है, समझ गए। और साथ में देखें कौन कौन बताता है ये किससे जुड़ी हुई है, नगरीय स्वशासन या पंचायती राज किससे जुड़ी हुई है? क्वेश्चन पचपन, भारतीय संविधान में 22 भाषाओं को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है। इन राजभाषाओं का उल्लेख किस अनुसूची में है? इन सभी का उल्लेख है आठवीं अनुसूची में। किसमें है? आठवीं में। नेक्स्ट है, दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की योग्यता संबंधी विवरण संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? यह दिया गया दसवीं अनुसूची में। किसमें? दसवीं अनुसूची में। नेक्स्ट है, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद तथा अनुसूचियां है? वर्तमान में कितनी है? तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियां। देखिए अंतिम रूप से संविधान सभा की बात हो रही है यहां पे, तो सी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? नागरिकता संबंधी प्रावधान है अनुच्छेद पांच से ग्यारह में, पांच से ग्यारह में। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो मौलिक अधिकारों का उल्लेख है वो कहां पर है? अनुच्छेद बारह से पैंतीस में, अनुच्छेद बारह से पैंतीस में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में किसी भी रूप में अस्पृश्यता निषेध के लिए प्रावधान है? किसमें है? अनुच्छेद सत्रह में। अस्पृश्यता अनुच्छेद सत्रह के अंदर। क्वेश्चन इकसठ है, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है? किसमें है दोस्तों? अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के अंदर। नेक्स्ट है, बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया? मौलिक कर्तव्यों को किसमें जोड़ा गया था? अनुच्छेद इक्यावन एक के अंदर, अनुच्छेद इक्यावन ए में। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है? किसके अंतर्गत? अनुच्छेद पचासी के अंतर्गत, आर्टिकल पचासी के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? धन विधेयक दिया गया है अनुच्छेद एक सौ दस में। किसमें है? अनुच्छेद एक सौ दस में। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है? राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है अनुच्छेद एक सौ तेईस के तहत, अनुच्छेद एक सौ तेईस के तहत दोस्तों। नेक्स्ट है, केंद्र राज्य के प्रशासन संबंधी भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? किस अनुच्छेद में वर्णित है? अनुच्छेद दो सौ छप्पन से दो सौ तिरसठ के अंदर। क्वेश्चन सड़सठ है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है? वित्त आयोग का गठन है वो किया जाता है अनुच्छेद दो सौ अस्सी से, अनुच्छेद दो सौ अस्सी से। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, संविधान के किस अनुच्छेद के आधार पर वित्तीय आपात की उद्घोषणा राष्ट्रपति करता है? वित्तीय वित्तीय आपात की घोषणा, उद्घोषणा राष्ट्रपति करता है। किसके तहत? अनुच्छेद 360 के तहत, अनुच्छेद 360 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मिलता है? प्रेस की स्वतंत्रता है अनुच्छेद 19 में। किसमें? अनुच्छेद 19 में। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद में संविधान के संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है? संविधान के संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है अनुच्छेद 368 में, अनुच्छेद 368 में। नेक्स्ट है, जम्मू कश्मीर को कौन सी धारा के अंतर्गत विशेष दर्जा प्राप्त था? था भाई जी, हटा दिया गया है, टाइपिंग मिस्टेक है ये, और सही रहेगा अनुच्छेद 370 के अंतर्गत। नेक्स्ट, अनुच्छेद 365 का, सॉरी 356 का संबंध किससे है? 356 का संबंध है राष्ट्रपति शासन से। किससे? राष्ट्रपति शासन से। नेक्स्ट है, भारत एक है, भारत क्या है? राज्यों का संघ। क्या है? राज्यों का संघ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल संविधान में राज्यों को कितने वर्गों में रखा गया था? कितने वर्गों में? चार वर्गों में। कितने में? चार वर्गों में। नेक्स्ट है, मूल संविधान में राज्यों की संख्या कितनी थी? मूल संविधान में राज्यों की संख्या थी 27। कितनी थी? 27। समझ गए? अगला क्वेश्चन, भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? किस वर्ष किया गया था? 1956 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषाई आधार पर गठित भारत का प्रथम राज्य, प्रथम राज्य था आंध्रा, आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट, राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? किस वर्ष? उन्नीस सौ तिरपन में। कब? उन्नीस सौ तिरपन में। नेक्स्ट है, राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पारित किया गया? यह पारित किया गया था उन्नीस सौ छप्पन में। कब? उन्नीस सौ छप्पन के अंदर। नेक्स्ट, वर्तमान में भारत में कितने राज्य व संघीय प्रदेश है? बहुत प्यारा क्वेश्चन है और किसी का गलत भी नहीं होना चाहिए। बताइए जल्दी से। 28 राज्य व 8 संघीय प्रदेश, 28 राज्य व 8 संघीय प्रदेश। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस वर्ष सिक्किम यानी 36वें संशोधन के तहत राज्य का दर्जा दिया गया था? किस वर्ष दिया गया था? 1975 के अंदर। नेक्स्ट है, भारतीय संघ में सम्मिलित किया गया उनतीसवां राज्य। भाई जी अट्ठाईसवां करोड़ है, क्योंकि जिस समय हुआ ना उस समय तो उनतीसवां था, वर्तमान में अट्ठाईसवां, थोड़ा ध्यान से पढ़ लेना। उस समय तो उनतीसवां ही बना था ना, अब अट्ठाईसवां है ये, तो समझ गए, उनतीसवां ही रखो आप, गलत मत कर देना। ये था तेलंगाना, कौन सा? तेलंगाना। नेक्स्ट है, झारखंड राज्य का गठन कब किया गया था? झारखंड राज्य बना था 15 नवंबर 2000 को। नेक्स्ट है, एक नए राज्य के रूप में तेलंगाना का गठन कब हुआ था?
2 जून 2014 को, 2 जून 2014 को। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान किए गए? नागरिकता संबंधी प्रावधान है अनुच्छेद 5 से 11 में, अनुच्छेद 5 से 11 में। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? कौन सी? एकल नागरिकता। आप किसी और देश के नागरिक हो तो यहां की नागरिकता स्वतः खत्म हो जाएगी। नेक्स्ट है, कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? कितने वर्षों तक? सात वर्षों तक अगर बाहर हो तो नागरिकता समाप्त हो जाएगी। नेक्स्ट है, निम्न में से किस स्थिति में किसी भारतीय व्यक्ति की नागरिक, भारतीय नागरिकता समाप्त हो सकती है? किस स्थिति में? त्यागने पर, पर्याव, पर्यावसन से वंचित किए जाने पर, यानी उपयुक्त सभी, डी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, भारत के नागरिकों को कितने प्रकार की नागरिकता प्राप्त है? कितने प्रकार की? एक ही प्रकार की। नेक्स्ट, संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकता के संबंध में संसद ने एक व्यापक नागरिकता अधिनियम कब बनाया? कब बनाया था? 1955 में, 1955 में। नेक्स्ट, भारतीय संविधान द्वारा भारतीय नागरिकों को कुल कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे? सी ऑप्शन, सात मौलिक अधिकार। समझ गए? अगला क्वेश्चन, वर्तमान में भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार दिए गए हैं? छह। कितने हैं? छह मौलिक अधिकार। नेक्स्ट है, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार बताओ भाई जी, मूल संविधान का हिस्सा था, ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में न्यायालय में कौन परिवर्तनीय है? न्यायालय में मूल अधिकार परिवर्तनीय है। अगला क्वेश्चन, मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? कौन? राष्ट्रपति। कौन कर सकता है? राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, कारखानों अथवा खानों में कोई व्यक्ति नियुक्त नहीं किया जा सकता जब तक उसकी आयु कम से कम कितनी हो जाए? चौदह वर्ष। कितनी? चौदह वर्ष। नेक्स्ट है, धार्मिक स्वतंत्रता अधिकार किस अनुच्छेद के द्वारा दिया गया है? यह दिया गया अनुच्छेद 25 के तहत, अनुच्छेद 25 के तहत। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया गया है? किसके तहत? अनुच्छेद 32 के तहत। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित मौलिक अधिकारों में से किसे डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा कहा था? किसे कहा था? संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। बी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन व्यक्तिगत स्वतंत्रता से संबंधित है? व्यक्तिगत स्वतंत्रता से संबंधित कौन है? तो वो है बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण। एक चीज सुन लेना, पार्ट वन है ये, इसी प्रकार के पांच पार्ट आएंगे पूरे आपके, एक दो तीन चार पांच, सीरीज ऊपर लगी हुई हो या ना हो। अभी 100 क्वेश्चन हुए, अगले में 101 से एक 200 तक आएंगे। और प्लेलिस्ट है वो सिर्फ POLITY 500 के नाम से बनी हुई है, जाकर उसमें आप सभी वीडियो देख सकते हो। इनकी पीडीएफ अगर आपको प्राप्त करनी है, सर पीडीएफ दे दियो मन तो आई क्या वो ना, तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, Kuchaman Online Classes, but complete PDF भी थाना की मिल जाए, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपने दिएड़ो है दोस्तों, समझ गया। इसके अलावा जो भी साथी इन कोर्सों में जुड़ेंगे वहां पर आपको 500 प्रश्नों की ये पीडीएफ एप्लीकेशन में अवेलेबल मिलेगी। जो भी साथी इसके अलावा राजस्थान जीके को लेकर बहुत सारे मैसेज मिले मेरे को, जब मैं एक वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था उस समय, तो राजस्थान जीके का हमने कोर्स जारी कर दिया है, आप अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। और ये सभी कोर्स आपके लिए अवेलेबल है। समय है कम, तैयारी में लगना होगा अब, और जाकर सभी कोर्सेज में आज ही जुड़ जाइए, बेहतर तैयारी करिए, सपना अपना पूरा करिए। जय हिंद, जय भारत, शुभ रात्रि।